Hello students, once again you are most welcome to your favorite YouTube channel U S CLASSES. Okay, this video is for class 9th maths students और इस वीडियो में हम rational numbers की decimal फॉर्म को p upon q की फॉर्म में कन्वर्ट करना सीखेंगे। ओके, लास्ट लेक्चर में मैंने आप लोगों से किसी भी rational नंबर के decimal फॉर्म के बारे में डिस्कस किया था। कोई भी अगर rational नंबर है और उसको हमने decimal फॉर्म में कन्वर्ट किया था। ओके, decimal फॉर्म, यहां पर decimal फॉर्म्स आपकी rational numbers की थी, वो there are two types, one terminating decimal और second non terminating repeating decimal. Non terminating repeating. Okay, कई बुक्स में रिक्यूरिंग लिखा रहता है तो कंफ्यूज नहीं होना है आपका, ठीक है ना। इस टर्मिनेटिंग डेसिमल में हमारा रिमाइंडर्स जो है वो जीरो के इक्वल हो जाता था, और नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग में मैं एक बार रिकॉल कर देता हूं कि जो रिमाइंडर है वो रिपीट इटसेल्फ, यानी खुद से रिपीट होने लगता था। ये लास्ट लेक्चर में मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था। बट अभी क्या है, in this lecture we have to discuss about decimal form, यानी decimal फॉर्म से आपको rational नंबर यानी पी अपॉन क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है ना। ये हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। तो decimal फॉर्म तो हमारी दो तरह की होती है, एक टर्मिनेटिंग मैंने अभी अभी आपको बताया और एक non terminating repeating. Non terminating repeating, एक टर्मिनेटिंग टी फॉर टर्मिनेटिंग और एनटीआर यानी कि नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। तो मोस्ट इंपोर्टेंटली हम यहाँ पर एनटीआर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, यानी नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग को किस तरह से पी अपॉन क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं वो हम प्रोसेस सीखने वाले हैं। आप कहेंगे सर टर्मिनेटिंग को क्यों नहीं कन्वर्ट करेंगे हम पी अपॉन क्यू को? एक्चुअली टर्मिनेटिंग को बड़ी आसानी से हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं और इस तरह के क्वेश्चंस जो है वो आपसे पूछे भी नहीं जाते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर आपसे डिस्कस करने वाला हूँ उसके बारे में भी। सपोज that कि हमारी जो टर्मिनेटिंग डेसिमल है वो 0.125 लिखा हुआ है, इसको अगर मैं पी अपॉन क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा तो बड़ी आसानी से हम क्लास एट्थ का कॉन्सेप्ट है, डेसिमल हटाएंगे, 3 डिजिट के बाद है तो 3 जीरो आ जाएंगे। और इसको और ज़्यादा सिंप्लीफाई अगर हम करते हैं तो इसको कैंसिल भी कर सकते हैं, 25 5 जा आई थिंक और 25 4 जा, 5 1 जा 5 1 8 जा, यानी 1 अपॉन एट, यानी इसका decimal फॉर्म बड़ी आसानी से डेसिमल हटाएंगे, जीरो एक्सटेंड कर लेंगे। बट यहीं पर अगर कोई नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग अगर लिखा हुआ, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग में एक्चुअली क्या होता है, ये बार अप्लाई होता है, 2 5 के ऊपर भी बार हो सकता है, तीनों के ऊपर भी बार हो सकता है। सपोज that मैं तीनों के ऊपर बार ले रहा हूं, ठीक है ना। decimal फॉर्म को अगर आइडेंटिफाई करना हो कि ये टर्मिनेटिंग है नॉन टर्मिनेटिंग है, तो जिन डेसिमल के बाद अगर डिजिट्स के ऊपर बार अप्लाई है तो वो decimal expansion non terminating repeating decimal expansion होता है, इसको ध्यान रखिएगा आप। और इसको हम 1 2 5 1 2 5 इस तरह से रिपीट करके लिख सकते हैं, ये लास्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। ओके, अब यहां पर हम इसको 125 अपॉन थाउजेंड नहीं लिख सकते, ये गलत है। आप कहेंगे सर डेसिमल हटाएंगे, डेसिमल के बाद 3 डिजिट से, तो इसको हम 1000 इस तरह से अप्लाई हम नहीं करते नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग में, इसका आपको ध्यान रखना है। क्योंकि अगर हम ऐसा कर रहे हैं that means ये भी वन अपॉन एट का डेसिमल एक्सपेंशन आप कहना चाह रहे हैं कि वन अपॉन एट का डेसिमल एक्सपेंशन ही हो जाएगा, तो वन अपॉन एट का डेसिमल एक्सपेंशन अगर टर्मिनेटिंग है तो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग कैसे हो सकता है? इसको आप इस लॉजिक से भी सोच सकते हैं।
अब अगर ऐसा नहीं है तो क्या प्रोसेस है वो यहाँ पर मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि किस तरह से हम नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग को, जो आपका एक्सरसाइज है, जो क्वेश्चंस हैं, वो आपके इसी तरह से जनरेट होते हैं कि हम नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग के डेसिमल एक्सपेंशन को पी अपॉन क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। और अगर कहीं क्वेश्चन अगर टर्मिनेटिंग का पूछ भी लिया जाता है तो बड़ी आसानी से मैंने एक एग्जांपल के थ्रू आपको बता दिया, बड़ी आसानी से इसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं अगर पूछा जाता है तो। इन जनरल इस तरह के क्वेश्चन आपसे बुक में या फिर आपसे एग्जामिनेशन में नहीं पूछे जाते हैं, तो ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अब इसका क्या प्रोसेस है और किस तरह के क्वेश्चन जनरेट होते हैं वो मैं यहाँ पर आपसे डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है ना। तो ये जो वीडियो है इस नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग की फॉर्म को पी अपॉन क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए मैं दो वीडियो बनाऊंगा, यानी कि पार्ट वन और पार्ट टू में आपको एक्सप्लेन करूंगा। दो टू वीडियो से मतलब ये हो गया कि एक वीडियो पार्ट वन होगा और दूसरा वीडियो पार्ट सेकंड होगा। पार्ट वन में हम किस तरह के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे आपसे वो भी मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। पार्ट वन और पार्ट टू, यहाँ पर मैं दो तरह के क्वेश्चंस आपसे लिख रहा हूँ। पार्ट टू के क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपसे। अगर मैंने एक साथ दोनों अगर आपको बता दिए तो दोनों तरह के क्वेश्चन में आप लोगों से ओवरलैपिंग हो जाएगी, आप किसी भी तरह के क्वेश्चंस आप नहीं सीख सकते हैं। तो पार्ट वन में जो क्वेश्चंस मैं डिस्कस करने वाला हूं वो क्वेश्चंस यहां पर लिखने वाला हूं अभी, और पार्ट सेकंड में किस तरह के क्वेश्चन डिस्कस करूंगा वो भी मैं यहां पर लिखने वाला हूं आपके लिए। उन क्वेश्चंस में एक साथ लिखने का सिर्फ मीनिंग यहाँ पर इतना है कि उन दोनों तरह के क्वेश्चंस में आप डिफरेंस को समझ सकें कि कैसे आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये हमें पार्ट वन में रखने हैं या पार्ट सेकंड में रखने हैं। ये क्वेश्चंस हमने पार्ट वन में सीखे थे और ये क्वेश्चन हमने पार्ट सेकंड में सीखे थे। तो यहाँ पर देखिए कुछ क्वेश्चंस मैं लिख रहा हूँ। एक मैंने लिखा 0.6 बार, एक मैंने लिखा 1.23 बार और एक मैंने लिख लिया इसी तरह से 1.001 बार, ठीक ना। ये थ्री क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं आप लोगों के लिए। ओके, पार्ट सेकंड में किस तरह के क्वेश्चंस लिखने वाला हूँ, जीरो पॉइंट या वन पॉइंट सिक्स सेवन बार या two point three two five, ये इस तरह से, या three point zero zero one two इस तरह से, ठीक है ना। इस तरह के क्वेश्चंस और इस तरह के क्वेश्चन में डिफरेंस किया। देखिए यहां पर डेसिमल के बाद जो भी डिजिट्स है उन सभी डिजिट्स के ऊपर बार अप्लाई है। यहां पर डेसिमल के बाद एक या दो डिजिट भी हो सकती है, नो डाउट, इस तरह से भी लिख सकते हैं हम इसको। यहां पर देखें डेसिमल के बाद वन डिजिट ऐसी जिसके ऊपर बार अप्लाई नहीं है, यहां पर भी वन डिजिट ऐसी जिसके ऊपर अप्लाई बार नहीं है, टू डिजिट ऐसी जिसके ऊपर बार अप्लाई नहीं किया हुआ है हमारा। It means यहां पर सिक्स जो है वो रिपीट नहीं हो रहा है, यहां पर सिर्फ सेवन रिपीट हो रहा है। सिमिलरली इसी तरह से थ्री रिपीट नहीं हो रहा है, आपका टू फाइव टू फाइव ये रिपीट हो रहा है। सेम ऑन आपका थ्री पॉइंट जीरो जीरो रिपीट नहीं हो रहा है, टू थ्री टू थ्री ये रिपीट हो रहे हैं आपके। इसका मीनिंग ये है आपका। तो ये इसको मैं पार्ट सेकंड में डिस्कस करने वाला हूं। यहां पर अभी बताने वाला हूं पार्ट वन में कि 0.6 बार, 1.23 बार या 1.003 बार। यहां पर डेसिमल में वन डिजिट के ऊपर बार अप्लाई है, यहां पर टू डिजिट के ऊपर और यहां पर थ्री डिजिट के ऊपर। इसका प्रोसेस क्या है इसको अभी हम लोग देखेंगे।
सबसे पहले हम अपना क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन है आपका 0.6 बार, ओके। तो लेट सबसे पहले x 0.6 बार लेट करेंगे, यहाँ पर 0.6 बार लेट करेंगे x के इक्वल, और फिर यहाँ पर सिंप्लीफाई करने के बाद, प्रोसेस करने के बाद मैं मोटे बता देता हूँ कि हम x की वैल्यू यहाँ पर फाइंड आउट कर लेंगे p upon q की फॉर्म में। और अगर x की वैल्यू अगर ये है तो x हमने 0.6 बार लेट किया हो तो वो वैल्यू भी यही हो जाएगी आपकी। ये हमारा फाइनल कॉन्सेप्ट है, ठीक है ना। x का मैंने सिर्फ ये बताया कि हम x इक्वल टू क्यों लेट कर रहे हैं, उसका मीनिंग क्या है। जो हमारी यहाँ पर इक्वेशंस बनेंगे सिंप्लीफाई करके, उन इक्वेशंस को सॉल्व करके या जो भी प्रोसेस या मेथोलॉजी यूज करते हैं उसका यूज करके हम x बार की x की वैल्यू निकालने वाले हैं। और x because of 0.6 बार के इक्वल है तो वही वैल्यू हमारी 0.6 बार की हो जाएगी, इसको भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो फर्स्ट x इक्वल टू 0.6 को हम 0.6663 टाइम्स लिखेंगे यहाँ पर। आप कहेंगे सर इसमें तो बहुत सारे सिक्स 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 रिपीट हो रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ प्रोसेस जब हम यूज करेंगे तो डेसिमल के बाद अगर सिंगल डिजिट रिपीट हो रहा है तो हम थ्री टाइम्स इसको लिख लेंगे इस तरह सिक्स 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 और डैश डैश डैश। इसको याद रखना है, ज़्यादा नहीं लिखना है आपको। ऐसा हम क्यों करते हैं इसका भी मैं एक्सप्लेनेशन अभी आपको दूंगा, ठीक है। अब यहां पर डेसिमल के बाद because of one digit repeat हो रही है, इसीलिए हम both side multiply of ten कर देते हैं, by ten on both sides. फिर से रिपीट कर रहा हूं, यहां पर देखिए डेसिमल के बाद वन डिजिट के ऊपर बार लगा हुआ है, that means one digit repeat आपकी हो रही है, इसीलिए टेन का मल्टीप्लाई करेंगे। अगर टू डिजिट के ऊपर बार होता है या डेसिमल के बाद टू डिजिट अप्लाई अगर हम टू डिजिट आती तो हम हंड्रेड का मल्टीप्लाई करते हैं, इसका भी आपको ध्यान रखना है। तो टेन का मल्टीप्लाई अगर लेफ्ट साइड में करते हैं टेन एक्स, और यहाँ पर अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका जो डेसिमल जो है वन डिजिट राइट में मूव करेगा तो जीरो सिक्स का मतलब सिक्स और टू सिक्स यहाँ पर बचे हुए हैं। बहुत सारे सिक्सेस हैं बट वन सिक्स हमने और लिख लिया, क्योंकि मैंने बताया डेसिमल के बाद आपको थ्री डिजिट्स को अरेंज, डेसिमल के बाद आपकी जो डिजिट्स रिपीट हो रही है उसको थ्री टाइम्स लिखना है आपको, ठीक है ना। Dash dash dash, this is our equation number second. Now subtract equation first from equation second. हम फर्स्ट इक्वेशन को सेकंड इक्वेशन में सब्ट्रैक्ट करने वाले हैं, ठीक है ना। तो लेफ्ट साइड लेफ्ट को सब्ट्रैक्ट करेंगे, राइट से राइट को, तो टेन एक्स में से एक्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे। डायरेक्ट भी आप नाइन एक्स लिख सकते हैं, नो प्रॉब्लम, या टेन एक्स माइनस एक्स लिख दीजिए। अब डेसिमल के बाद यहां पर देख रहे हैं आप डिजिट सेम है, ठीक है ना। इसको मैं फिर से लिखकर बता दे रहा हूँ, six point six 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 dash dash dash, zero point six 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 dash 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 ये लिखा हुआ। तो डेसिमल के बाद क्योंकि यहाँ पर सेम डिजिट्स हैं तो डेसिमल के बाद तो जीरो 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 बचने वाला है, सिक्स यहाँ पर आ गया आपका। ओके, तो यहाँ पर आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी सब्ट्रैक्ट इक्वेशन करेंगे फर्स्ट फ्रॉम सेकंड, तो डेसिमल से पहले जो डिजिट्स है सिर्फ उसी का, यानी सिक्स में से जीरो गया सिक्स, क्योंकि डेसिमल के बाद तो यहाँ पर सारा का सारा जीरो बनने वाला है और आप जानते हैं डेसिमल के बाद जीरो की वैल्यूएशन नहीं होती है।
अब जो मैंने आपसे कहा था कि डेसिमल के बाद सपोज that अगर हम यहाँ पर सिक्स फोर टाइम्स लिख लिया हमने यहाँ पर, अब यहाँ पर आपको सब्ट्रैक्ट करने में कहीं ना कहीं ना कंफ्यूजन होता है, आपके दिमाग में बार बार स्ट्राइक करता है कि यार ठीक है सिक्स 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 है, कुछ नहीं, इसको जीरो लिख लेते हैं। इस तरह की प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स ना बच्चों के साथ रहती हैं, जो कि मैंने क्लासरूम में ऑब्जर्व किया हुआ है। इसको आप ध्यान रखिएगा। यहां पर फिर से मैं आपको बता देता हूं, इसलिए मैंने बोला डेसिमल के बाद अगर थ्री टाइम्स मैंने यहां पर लिखा हुआ है, यहां पर भी, यानी एक आपको माइंडसेट करना पड़ेगा कि डेसिमल के बाद जो है वो इक्वल नंबर ऑफ डिजिट्स रखनी है। अगर आपको समझ में आ गया है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप थ्री टाइम्स लिखते हैं, फोर टाइम्स लिखते हैं, बट आपको पता है कि इसको सब्ट्रैक्ट कैसे करना है या कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं, तो आप फोर थ्री फोर टाइम्स लिखिए, फाइव टाइम्स लिखिए, किसी को थ्री टाइम्स लिखिए, कोई उसमें एरर नहीं है, वो भी करेक्ट है। बट जो बच्चों को प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स आती हैं वो ये आती है कि हमने थ्री टाइम्स लिखा और फोर टाइम्स लिखा, सब्ट्रैक्ट करने में वो कहीं ना कहीं इसको जीरो बना लेते हैं, और जीरो बनाने के बाद सब्ट्रैक्शन के बाद वो गलत सलत यहाँ पर डिजिट्स लिख देता है। सो that's why मैंने आपको बोला कि डेसिमल के बाद अगर वन डिजिट है तो उसको थ्री टाइम्स लिखेंगे। यहाँ पर भी मल्टीप्लाई करने के बाद भी बहुत सारे डिजिट्स थे, टू डिजिट्स यहाँ पर बचे हुए थे, बट मैंने वन डिजिट और लिखकर यहाँ पर सिक्स उसको बैलेंस कर लिया, जिससे कि सब्ट्रैक्शन में आपको प्रॉब्लम ना आए, ठीक है ना। ये तो यहाँ पर टेन एक्स माइनस एक्स यानी नाइन एक्स अपॉन सिक्स और x equal to six upon nine, यानी that means आपका थ्री टू जा सिक्स और थ्री थ्री जा नाइन, यानी जीरो पॉइंट सिक्स बार को टू अपॉन थ्री लिख सकते हैं। यानी कि जो decimal फॉर्म थी उसको हमने फ्रैक्शन में बड़ी आसानी से यहाँ पर कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। दूसरा, अब आपके दिमाग में कई बार बहुत सारे बच्चों के दिमाग में आता है सर हम इसको चेक और करना चाहते हैं कि टू अपॉन थ्री का जो डेसिमल फॉर्म है वो जीरो पॉइंट सिक्स बार है, तो इसको आप चेक भी कर सकते हैं बाई डिवीजन मेथड। देखिए आप जरा यहाँ पर, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर two, zero sorry point zero, three six जा एट्टीन, फिर से टू जीरो, थ्री सिक्स जा एट्टीन, फिर से टू जीरो, थ्री सिक्स जा एट्टीन, बड़ी आसानी से समझ सकते हैं, ये आपका रिपीट होने लगेगा और ये zero point six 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 इसी तरह से आता रहेगा, जीरो को जीरो पॉइंट सिक्स बार होगा। इसको आप इस तरह से वेरीफाई अगर करना चाहते हैं तो वेरीफाई भी कर सकते हैं इसका। I hope कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। और अगर थोड़ा सा कम समझ में आ गया है तो मैं कहूँगा इस वीडियो को यहीं पर पॉज करिए और इसको खुद से जो है वो लिख कर करिए, बड़ी आसानी से आपको समझ में आने वाला है। इसके बाद में सेकंड जो क्वेश्चन है 1.23 बार, इसको मैं डिस्कस करने वाला हूं आपसे। सेम प्रोसेस आपका रिपीट होगा, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है आपका, बस डिफरेंस सिर्फ इतना है कि यहाँ पर डेसिमल के बाद टू डिजिट्स के ऊपर बार लगा हुआ है, जबकि पहला वाला क्वेश्चन था उसमें डेसिमल के बाद सिर्फ वन डिजिट के ऊपर बार था, ठीक है ना। तो यहाँ पर सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, 1.23 बार यहाँ पर ले लिया, और 1.23 बार अगर है तो यहाँ पर 1.23 23, अगर टू डिजिट्स हैं तो आप टू टाइम्स ही लिखिए, टू पेयर्स बनाइए। टू डिजिट्स अगर लिखी हुई है यहाँ पर डेसिमल के बाद तो उसके टू पेयर्स बनाइए, two three two three and that's all. Mind set कर लीजिए आप इसको। यहाँ पर this is our equation number first, because यहाँ पर डेसिमल के बाद टू डिजिट्स रिपीट हो रही हैं तो मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड का मल्टीप्लाई यहाँ पर हम करेंगे, ठीक है ना। और हंड्रेड का मल्टीप्लाई करेंगे तो hundred x equal to decimal two digit आगे मूव करेगा, यानी one twenty three point two three, एक बार बचा हुआ और एक पेयर हमने अपनी तरफ से लिखे लिया, डेसिमल के बाद टू पेयर्स लिखने हैं, डेट डेट डैश, और this is our equation number second. Same process हम रिपीट करने वाले हैं यहाँ पर, सब्ट्रैक्ट इक्वेशन Subtract equation first from second, hundred x में से एक्स गया one x, ninety nine x, okay. और डेसिमल से पहले यहाँ पर 123 है और डेसिमल से पहले यहाँ पर 1 है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर 122 आपका बचेगा। डेसिमल के बाद हमें सब्ट्रैक्ट नहीं करना है, इस ट्रिक को आप ध्यान रखिएगा। डेसिमल से पहले जो आपके डिजिट्स हैं बस उन्हीं को हमें सब्ट्रैक्ट करना है, ओके। तो x इक्वल टू हो जाएगा 122 अपॉन 99। अगर ये कैंसिल हो रहे हैं, कोई कॉमन फैक्टर है तो कैंसिल आप कर सकते हैं, उसमें कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। और x जो है वो हमारा 1.23 बार के इक्वल है, तो 1.23 bar equal to 122 upon 99। इसका भी अगर आप डिवीजन करना चाहते हैं तो उसको वेरीफाई कर सकते हैं, ओके। अब थर्ड क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात करने वाले हैं, जो कि 1.002 इस तरह से ले लिया हमने यहाँ पर, ठीक है ना। और यहाँ पर डेसिमल के बाद 3 डिजिट के ऊपर बार अप्लाई है, ओके। सेम प्रोसेस हम रिपीट करेंगे, इसमें कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है। सिर्फ मैंने 3 डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस लिख लिए थे, जिसमें एक डेसिमल के बाद 1 डिजिट रिपीट हो रहा था, सेकंड में 2 डिजिट्स रिपीट हो रहे थे, थर्ड में 3 डिजिट्स रिपीट हो रहे थे। इसके बाद कुछ क्वेश्चंस मैं आपको होमवर्क के लिए भी देने वाला हूं, जिससे कि इस कॉन्सेप्ट को आप और अच्छी तरह से समझ जाएं, ठीक है ना। तो पहले हम इस क्वेश्चन को देखते हैं पहले तो कि क्या है, लेट 1.002 यहां पर लिखा, ठीक है ना। तो 1.002002 इस तरह से आपके डिजिट्स रिपीट होने लगेंगे और this is our equation number first हो गई, ठीक है ना। उसके बाद यहां पर मल्टीप्लाई बाई 3 डिजिट्स रिपीट हो रहे हैं तो 1000, इसमें कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए आपको, ठीक है ना। 1000 का अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो यहां पर thousand x equal to thousand में 3 डिजिट आपका राइट में मूव करेगा तो 1002.002, एक पेयर बना हुआ है और दूसरे पेयर को हमने इसी तरह से लिख लिया। This is our equation number second. Subtract equation first from second, same process repeat करेंगे, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, ठीक है ना। 1000 में से 1 अगर जाएगा तो नाइन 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 एक्स और 1002 में से 1 को अगर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 1001 ही आ जाने वाला है आपके लिए। अब x इक्वल टू आपका one zero zero one upon triple nine ये बनने वाला है। और अगर कैंसिल अगर हो रहा है तो आप कैंसिल भी कर सकते हैं। और x हमारा जो है 1.002 बार के इक्वल है, तो therefore 1.002 bar equal to 1001 upon triple nine. ये सिंपल सी कैलकुलेशन है, I hope कि ये बड़ी आसानी से आप लोग कर सकते हैं, इसमें कहीं कोई एरर नहीं, एररलेसली आप लोग इसको कर सकते हैं। सेम प्रोसेस आपका रिपीट हो रहा है, ठीक है ना। इन तीनों क्वेश्चंस को मैंने करा दिया। इसके बाद मैंने बताया था पार्ट सेकंड जो है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से डिस्कस करूंगा। अब कुछ क्वेश्चंस मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए लिखने वाला हूँ। इन क्वेश्चंस में आपको ऊपर लैंग्वेज आप लिख लीजिएगा, P of decimal forms, non terminating, non repeating लिखने वाला हूँ और उनको आपको पी अपॉन क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ओके। तो पहला क्वेश्चन आपका मैंने लिख दिया यहाँ पर 1.2 बार, सेकंड twenty three point six bar, third two point zero six bar, four fifteen point three two bar. थोड़े से क्वेश्चन लिख दे रहा हूँ बड़ी डिजिट के, कैलकुलेशन आप लोग कर सकते हैं, उसमें कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। और नेक्स्ट आपका थ्री डिजिट्स के लिए लिख लेता हूँ one zero point zero zero one bar, या एक और क्वेश्चन आप लोगों के लिए लिख दे रहा हूँ one point one two three bar, ठीक है ना। ये कुछ क्वेश्चंस मैंने आप लोगों के लिए लिख दिए हैं। इन क्वेश्चंस को करने के बाद बड़ी आसानी से आप इस कॉन्सेप्ट को समझ लेंगे, ठीक है ना। जो पार्ट सेकंड का वीडियो बनाने वाला हूँ वो मैंने आपको बता दिया किस तरह के क्वेश्चंस मैं उसमें सॉल्व करने वाला हूँ। अगर ये वीडियो आपको समझ में आया हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाइएगा, जिससे कि मैं जब आपके लिए नेक्स्ट वीडियो बनाऊं उसकी नोटिफिकेशन बड़ी आसानी से आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचते रहे। Thank you.